दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम बात करेंगे Rectum prolapse, मल द्वार का बाहर निकल जाना, एनल का प्रोलैप्स होना, एनस का प्रोलैप्स होना। आपका जो है जहाँ से पॉटी पास होती है वो रास्ता किसी भी कारण से यदि बाहर निकल जाए अपने जगह से तो उसी को हम लोग बोलते हैं Retal prolapse कहते हैं। ये ज़्यादातर जब बाहर निकलती है बहुत तेज़ दर्द होती है, सूजन होती है और पॉटी करने में बहुत परेशानी होती है। अभी के दौर में ये बहुत ही कॉमन समस्या बन गई है Retal prolapse, मल द्वार का बाहर निकलना। अब हम जानते हैं ये Retal prolapse चाहे मल द्वार का बाहर निकलने का क्या सब कारण हो सकता है, चलिए ये जानते हैं। पहला देखा गया है एज फैक्टर, ज़्यादा एजेड पर्सन में ये देखा गया है। और दूसरा कंडीशन हो सकता है लंबे समय से यदि आप कब्जियत का शिकार हैं, लंबे समय से कॉन्स्टिपेशन हो रही है, उस वजह से क्या हो रही है, आप जब पॉटी पास करते हैं, बॉवेल इवैक्यूएट करते हैं तो उस पर प्रेशर देते देते धीरे धीरे प्रेशर जनरेट होता है, तो वहाँ का जो मसल्स होता है वहाँ वीक हो जाता है मांसपेशी, जिस वजह से जो एनल का रास्ता है वो बाहर निकलने लगता है धीरे धीरे। तीसरा कंडीशन होता है लंबे समय से यदि स्नीजिंग हो रही है या कफिंग हो रही है, मतलब छींकें हो रही है बार बार और खांसी लंबे समय से आ रही है, वो भी एक कारण है आपको Rectum prolapse करने, मल द्वार को बाहर निकालने में। दूसरा कह सकते हैं यदि आपके खाने पीने का व्यवहार में जो फाइबरस चीज़, जो जूसी चीज़, जो विटामिन सी की मात्रा बहुत कम ले रहे हैं, ग्रीन वेजिटेबल बहुत कम ले रहे हैं, तो वो भी आपको कब्जियत लाता है, जिस वजह से वहाँ का Rectum का बाहर निकल जाता है। तीसरा कह सकते हैं जो फिजिकल वर्क, आप तो खाना खा रहे हैं टाइम पे लेकिन फिजिकल वर्क नहीं कर रहे हैं, उस वजह से हो सकता है। आप फिजिकल वर्क करेंगे कब्जियत होगी, तो इसका मूल रूप से कारण है कब्जियत लंबे समय से होना, आपकी आंत की ठीक से सफाई नहीं होना, एक बार जाने के बाद क्लियर नहीं होना, और ख़ास करके जब पॉटी पास करते हैं तो पॉटी पास करने में लंबे समय लगाना, मतलब कोई कोई पर्सन जो होते हैं दो घंटे, एक घंटे, आधे घंटे पॉटी पास करने में टाइम लेते हैं, तो उस वजह से क्या होती है उसकी आंत की प्रेशर ठीक से नहीं बन पाती है, तो वो Rectum पे प्रेशर देता है, तो वहाँ का जो है एनस बाहर निकल जाता है। तो ये कुछ कंडीशन है देखने को मिलेगा। आप पानी की मात्रा बहुत कम ले रहे हैं तो वो क्या होती है आपकी आंत में जो है फूड पार्टिकल सूखती है, जिस वजह से कब्जियत होती है। ये कुछ कारण है कब्जियत लाने का। और कंडीशन एक हो सकती है लास्ट, जब प्रेग्नेंट लेडीज़, जो लेडीज़ प्रेग्नेंट होती है उसमें ज़्यादातर पाया गया कब्जियत की समस्या, और कब्जियत की समस्या जब होती है ये धीरे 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 उसमें परिणत हो जाता है, आपको मल द्वार बाहर निकलने लगता है।
ये कुछ कारण थे। अब पेशेंट आके क्या सब लक्षण दिखाएगा, तो पेशेंट आके बताएगा डॉक्टर साहब मैं पॉटी करने जाता हूँ तो मुझे बहुत तेज़ लंबे समय लगती है, एक बार में ठीक से नहीं होती है, हमेशा बार बार इच्छा होती है जाने की, खुलकर नहीं होती है, पेट में दर्द होती है, पेट में गुड़गुड़ाहट होती है, मल द्वार वहाँ बाहर निकल जाता है, मल द्वार के आसपास सूजन होती है, मांस के जैसे बढ़ जाता है, मल द्वार में कभी-कभी ऐसे मुझे फील होता है कि पानी के जैसे, मतलब तेल के जैसे, म्यूकस के जैसे कुछ निकलता है। कभी-कभी कुछ कंडीशन में ज़्यादा प्रेशर देने से आपको खून भी आने की संभावना रहती है, बहुत तेज़ दर्द होती है। कुछ ऐसे लंबे कंडीशन आने के बाद उसमें लगेगा मिर्च के जैसे लहरने जैसे हो रही है, सुई के जैसे चुभने जैसे, टहकने जैसे दर्द होती है। ये कुछ कंडीशन लक्षण लेकर के आएगा जब पेशेंट ये मलद्वार की समस्या लेकर आएगा। तो उसको क्या बताना है, तो कुछ ऐसी मेंटेनेंस उसको करवाना है कि आप फाइबरस चीज़ अधिक लें, जूसी चीज़ ज़्यादा लें, fried food, junk food, fast food, मसाले वाली चीज़, तेल वाली चीज़ कम खाएं, फिजिकल वर्क ज़्यादा करें, ग्रीन वेजिटेबल ज़्यादा लें। ये कुछ कंडीशन करने से आपको मेंटेन हो जाएगी। अब इसके बाद कुछ ऐसी होम्योपैथिक दवा है, चलिए इसी तरह की नई जानकारी देखने के लिए अभी तक, अभी तक यदि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि इसी तरह की नए नए जानकारी हमेशा मिल सके। अब हम बात करेंगे ऐसी कौन सी होम्योपैथिक दवा है जो आपको मल द्वार जो निकल रही है उसको रोकेगा। फर्स्ट दवाई है Ignatia amara. Ignatia amara का 30 पावर, जब पेशेंट का कंडीशन हो पतला स्टूल हो रहा है, मतलब लूज स्टूल होने के बावजूद भी यदि मेरा पॉटी का रास्ता मतलब मल द्वार बाहर निकल रहा है तो उसको दो दो बूंद तीन बार दीजिएगा तो बिल्कुल ठीक करेगा। दूसरा कंडीशन होता है, दूसरा medicine Nux vomica. Nux vomica का 30 पावर, जब पेशेंट बार बार जाने की इच्छा हो, टॉयलेट जाने की, पॉटी पास करने की, तो उस कंडीशन में देंगे। और तीसरा एक होती है Bio 17 नंबर, जो कि हर तरह की सूजन को, दर्द को घटाएगा, 6 टेबलेट 3 बार। इसी तरह की नई जानकारी देखने के लिए मेरे से बने रहें। धन्यवाद।